अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। तो चलिए आज मुस्लिम स्टाइल chicken dum biryani बनाएंगे। ये खाने में बहुत ही मज़े की और बनाना बहुत ही सिंपल है, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाएगी। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा एंड तक देखिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए chicken biryani बनाना शुरू करेंगे। Chicken biryani बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 750 grams chicken लिया है मैंने, मुर्गी का गोश्त। ये मीडियम साइज़ की बोटियाँ हैं, इसमें चर्बी, हड्डी, नरम सब कुछ है। इसे एक तीन पानी से धो के पानी पूरा निथार के लिया है। सबसे पहले इसके अंदर नमक डाल दूँगी। नमक मैंने हाफ टेबल स्पून से ज़्यादा लिया है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से लीजिए। इसमें हल्दी डाल दूँगी हाफ टी स्पून जितनी, एक बार मिक्स कर लूँगी। अब इसके अंदर मिर्ची डाल रही हूँ, एक टीस्पून kashmiri मिर्ची ली है, ये कलर के लिए ली है, इसे भी इसमें डालूँगी। यहाँ पे एक टेबल स्पून से थोड़ा ज़्यादा अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, इसे भी डाल के एक बार मिक्स करेंगे। एक एक चीज़ डालिए और मिक्स करिए, या फिर एकदम से ही सारा डाल के मिक्स कर लीजिए। यहाँ पे मैंने हाफ टी स्पून जितना तीखी वाली हरी मिर्ची ली है, हरी मिर्ची का पेस्ट, और एक मुट्ठी भर पुदीना, एक मुट्ठी भर कोथिंबीर, इसे भी मिक्स कर लूँगी। यहाँ पे kasuri methi ली है एक टीस्पून जितनी, ये टोटली ऑप्शनल है, चाहे तो डालिए या फिर छोड़ दीजिए। यहाँ पे हाफ टेबल स्पून जितना धनिया का पाउडर लिया है, coriander powder, half table spoon जितना garam masala लिया है, इसे भी डाल के एक बार मिक्स कर लूँगी। इसके बाद मैंने इसमें दही डाला है, दही मैंने 150 ml लिया है, तकरीबन हाफ कप जितना। यहाँ पे एक नींबू का जूस डाल रही हूँ, सीड्स को छोड़ के नींबू का जूस डालिए और एक बार मिक्स करिए। अब इसके अंदर तीखी वाली मिर्ची डाल रही हूँ, आपको तीखा कितना चाहिए उतना देख के लीजिए। मैंने इसमें हरी मिर्ची भी डाली है, वो भी तीखी वाली, और लाल मिर्ची डाली हूँ टेबल स्पून के नज़दीक जितना। इसे भी एक बार मिक्स कर लूँगी। यहाँ पे बरिस्ता लिया है fried onion, मैंने 400 ग्राम प्याज को कट करके 40 ml जितने तेल में फ्राई करके लिया है। आप चाहे तो आधा किलो भी डाल सकते हैं, 400 ग्राम काफ़ी होगा ग्रेवी बनने के लिए। मैं इसमें टमाटर वगैरह नहीं डाल रही कि इस तरह से प्याज रेडी हो जाएगी। वही प्याज इसमें क्रश करते हुए डालूंगी। मैंने थोड़ा सा रखा है बाद में गार्निशिंग के लिए। तो इसे भी मिक्स करेंगे, हाथों से अच्छे से मैश करते हुए मिक्स कर लीजिए ताकि सारी बोटियों को मसाला अच्छे से लग जाए। कुकर में प्याज फ्राई करके लिया था, उसी के अंदर ये गोश्त डाल रही हूँ। डाल के मिक्स करके इसे एक घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रखूँगी।
देखिए कुकर में वही वाला तेल है जो मैंने प्याज फ्राई करके ली थी ना, वही वाला। फोर्टी एम एल जितना तेल डाला था वही काफ़ी होगा, अलग से तेल नहीं डाल रही। देखिए एक घंटा हो चुका है, अब इसे पकने के लिए रखूँगी। आपके पास टाइम नहीं है, अगर आप मैरिनेट नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं, आप, आप मैरिनेट करना स्किप करिए, डायरेक्ट पकने के लिए रखिए या फिर रख दीजिए मैरिनेट होने के लिए। यहाँ पे मैंने एक भगोना लिया है, उसके अंदर पानी डाला है, उसके अंदर दो तेज़पत्ते डालूँगी यानी कि बे लीव्स, और एक दो इलायची छोटी वाली, चार एनिस भी डालिए, एक चार लवंग, एक थोड़ी सी दालचीनी और हरी मिर्ची एक दो तोड़ के डाली है, थोड़ा सा पुदीना, थोड़ी सी कोथिम्बीर, हाफ टी स्पून जितना अदरक लहसुन का पेस्ट, एक टीस्पून जितना shajeera, और जो मैंने नींबू का जूस निकाला था ना वही वाले नींबू के छिलके इस पानी में डालूंगी और पानी को उबाल आने के लिए दूंगी। देखिए पानी में उबाल आ चुका है, इसके अंदर नमक डालूंगी, दो टीस्पून भर के डाला है। नमक थोड़ा ज़्यादा रहना चाहिए, पानी की क्वांटिटी ज़्यादा रहती है ना तो चावल में करेक्ट हो जाएगा, कम डालेंगे तो चावल फीकी बनेगी।
पानी में उबाल आ चुका है, अब इसके अंदर चावल डाल दूंगी। मैंने यहाँ पे Biryani राइस को एक घंटे के लिए पानी में भीगने के लिए रखा था। मैंने चावल आधा किलो ली है। आधा किलो चावल लेके उसे एक दो तीन पानी से धो के पानी के अंदर भीगने के लिए रखा था एक घंटे के लिए, तो भीगना ही चाहिए। मैंने एक घंटे के लिए भिगा लिया है। अब पानी को नितारते हुए इस उबलते हुए पानी में डाल दूंगी।
एक बार चम्मच से घुमा लीजिए और पकने के लिए दीजिए। पूरा अच्छे से पकना चाहिए। नाइन्टी परसेंट जितना ही पका लेती हूँ मैं चावल। अगर हम चावल को कम पकाएंगे तो चावल थोड़ी सी सख्त बनती है, इसीलिए थोड़ा अच्छे से ही पका लूँगी मैं। चावल को अगर एक दाने को लेके ऐसे प्रेस करेंगे तो पूरी तरह से मैश होना चाहिए और अंदर एक भी कनी नहीं रहना चाहिए, उतना सा पका लूँगी। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रेस किया तो चावल पूरी सी दब रही है, तो अच्छे से पकी है। अब इस पानी को निथार लूँगी। यहाँ पे मैंने एक छन्नी ली है, के अंदर ये पानी पूरा निथारूँगी। इस पे एक प्लेट ढक के इसे साइड में रख दूँगी। फिर देखिए मैंने गोश्त को पका लिया है, सिर्फ एक विज़ल आने तक ही पका लिया है। देखिए मैंने कुकर में गोश्त डाल के रखा था ना, उसे गैस पे रख दिया, एक सीटी आने तक पकने के लिए रखा। एक सीटी के बाद मैंने गैस को बंद कर लिया और थोड़ा सा अंदर पानी था उसको हटा लिया और इस तरह की ग्रेवी बनी है ये। अगर आप भगोने में पकाना चाहते हैं तो इसे ट्वेंटी मिनट्स लगेंगे, लेकिन कुकर में एक सीटी में ही पक जाएगा मुर्गी का गोश्त। तो पका के इस तरह से मैंने कंसिस्टेंसी रखी है, आप देख सकते हैं। अब इस कुकर में का पूरा गोश्त को अलग कर लूँगी। सबसे पहले मैं चावल डालूँगी इस कुकर के अंदर। गोश्त को निकाल लिया है तो इसमें चावल डालूँगी, पूरी ही डालूँगी, थोड़ी ही बचा के रखूँगी चावल को। अब उसके ऊपर ये पका हुआ गोश्त लेयरिंग करेंगे। मैंने आधा किलो बासमती चावल ली थी तो आधा किलो ही मुर्गी का गोश्त डालूँगी। मैंने 750 ग्राम गोश्त लिया था, इसलिए थोड़ा सा गोश्त मैं बचा के रखूँगी। ये चपाती रोटी के साथ आप खा सकते हैं, इसलिए थोड़ा सा बचा के रख रही हूँ गोश्त को। थोड़ा सा मतलब आधा किलो जितना गोश्त डाला है, थोड़ा जो ऊपर का है ना पाव किलो उतना सा रखी हूँ। देखिए अच्छे से गोश्त को बिछा दिया है, उसके ऊपर थोड़ा सा कोथिम्बीर, हरा धनिया और जो थोड़ी सी प्याज बचा के रखी थी ना वो उसमें डालूँगी। डाल के उसके ऊपर बची हुई चावल डालूँगी। अब इसके ऊपर यही वाला तेल डालूँगी, गोश्त में जो है ना वही तेल, अलग से तेल घी नहीं डाल रही मैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा फूड कलर लिया है, वो चावल के ऊपर डाल रही हूँ। और जो मैंने चावल पका ली थी ना उसी के अंदर का थोड़ा सा पानी लिया है और उसके अंदर नॉर्मल वाला पानी मिक्स कर लिया है। तकरीबन हाफ ग्लास से थोड़ा ज़्यादा वाला पानी है, ये इसके ऊपर डालूँगी। चावल तले में लगेगी नहीं और अच्छे से दम हो जाएगी। इस तरह से करेंगे तो हाफ ग्लास से थोड़ा ज़्यादा पानी लिया है और सब कुछ डाला है। अब ढक्कन बंद करके इसे दम पे रखूँगी। मैंने तीन मिनट के लिए इसे हाई फ्लेम पे रखा था, उसके बाद तवा रखा है, रख के और एक दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे रखी हूँ। तो कुकर हवा पकड़ा है एक सीटी जितना। अब गैस को बंद कर लिया है और सीटी का पूरा प्रेशर निकलने तक वहीं पे ही छोड़ दिया है। तकरीबन पंद्रह मिनट से ज़्यादा तक वहीं पे तवे पे रखा था, तो पंद्रह मिनट से ज़्यादा हो चुका है, प्रेशर भी पूरा जा चुका है। तो बिरयानी अच्छे से दम हो चुकी है। ये ऊपर की चावल को निकाल लूँगी कलर वाली, बाद में गार्निशिंग के लिए डालने के लिए, और आपको अंदर से दिखाऊंगी कितनी अच्छी दम हुई है। नीचे भी नहीं लगा है, एक साइड से निकालना चाहिए नहीं तो चावल टूट जाएगी। तो लीजिए हमारी chicken dum biryani रेडी है, बहुत ही सिंपल सी। आप इसे मैरिनेट नहीं करना चाहते, तब का तभी बनाना चाहते हैं तो एक घंटे के अंदर बिरयानी बन के रेडी हो जाएगी।
अभी इस तरह से सिंपल वाली chicken dum biryani ज़रूर बनाइए। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कीजिए। अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.